श्री माखनलाल चत्रुएदी जी द्वारे लिखेत कविता जवानी प्राण अंतर में लिये पागल जवानी कौन कहता है कि तू विद्वा हुई खो आज पाने चल रही घडियां चले नब के सितारे चल रही नदियां चले हिमखंड प्यारे चल रही है सांस किन्तु तू ठहर जाए दो सदी पीछे की तेरी लहर जाए पहन ले नर्मंद माला उठ समंद समेश कर ले भूमी सा तू पहन बाना आज धानी प्राण तेरे साथ हैं उठ रे जवानी द्वार बली का खोल चल भूडोल कर दे एक हिमगिरी एक सिर का मोल कर दे मसल कर अपने इरादों सी उठा कर दो हथेली हैं कि प्रिप्थी गोल कर दे रक्त है या है नसों में शुद पानी जाच कर तू सीस दे दे कर जवानी वह कली के गर्ब से अल रूप में अरमान आया देख तो मीठा इरादा किस तरह सिरतान आया डालियों ने भूमी रूख लटका दिये फल देख आली मस्तकों को दे रही संकेत कैसे विक्ष डाली फूल दिये या सिर दिये त्रस की कहानी उठ कर युग में बताती चल जवानी छ्रवान के सिर हो चरण तो चाटता है भूक ले क्या सिह को वह डाटता है रोटियां खाई की साहस खा चुका है प्राणी हो पर प्राण से वह जा चुका है तुम न खोलो ग्राम सिहों से भवानी विश्व की अभिमन मस्तानी जवानी ये न मद हैं तब चरण की रखियां है बली दिशा की अमर देख दिखियां है विश्व पर पद से लिखे क्रतिलेख है ये धारा तीर्थों की दिशा की मेख है ये प्राण रेखा खीच दे उठ बोल रानी री मरण के मोल की छड़ती जवानी तूटतार जुडता समें भूगोल आया गोद में मनिया समेट खगोल आया क्या जले बारूद सिम के प्राण पाए क्या मिला जो प्रले के सपने ना आये धरा यह तर्भूज हो है दो फांक कर दे चड़ा दे सतंतरता सतंतर प्रभू पर अमर पानी विश्माने तू जवानी है जवानी लाल चेहरा है नहीं फिर लाल किसके लाल खुन नहीं अरे कंकाल किसके प्रेण ना सोई है की आटा दाल किसके सिर में चड़पाया कि छाया माल किसके वेद की वानी की हो आकाश वानी धूल है जो जग नहीं पाई जवानी विश्व है असिका नहीं संकल्प का है हर प्रले का कौन काया कल्प का है फूल गिरते शूल सिर उंचा लिये है रसों के अभिमान को नीरस किये है खोन हो जाए ना तेरा देख पानी मर का त्योहार जीवन की जवानी